इसी मॉडर्न हिस्ट्री में एक वर्ड आया था Renaissance, यानी पुनर्जागरण। पुनर्जागरण का शाब्दिक अर्थ होता है फिर से जागना। चौदहवीं और सत्रहवीं सदी के बीच यूरोप में जो सांस्कृतिक व धार्मिक प्रगति, आंदोलन और युद्ध हुए, उन्हें ही पुनर्जागरण कहा जाता है। यूरोप के जो इतिहासकार थे, इन्होंने सबसे पहले इटली में 1300 ईस्वी से 1600 ईस्वी के बीच जितने भी बदलाव हुए, उन बदलाव के लिए जो उन्होंने पहला शब्द दिया वो था पुनर्जागरण या Renaissance, जो एक तरह से बौद्धिक और सांस्कृतिक आंदोलन था जो पंद्रहवीं सदी से शुरू हुआ। मतलब पंद्रहवीं सदी में जो धार्मिक, सांस्कृतिक, आर्थिक, सामाजिक, बौद्धिक प्रगति हुई उसे Renaissance कहते हैं। यानी पांचवीं सदी से लेकर चौदहवीं सदी तक यूरोप में जो अशिक्षा, अज्ञानता का माहौल था वो खत्म हो गया और एक बार फिर से यूरोप चल पड़ा ज्ञान और साहित्य के विकास की तरफ। यानी एक हजार साल तक जो यूरोप सो गया था, जीरो हो गया था, वो पंद्रहवीं सदी में एक बार फिर से जागा और विकास की तरफ चल पड़ा। इसीलिए इसे पुनर्जागरण कहते हैं। मतलब ये कि जब यूरोप में रोमन साम्राज्य खत्म हो गया, तब पांचवीं सदी से नौवीं सदी तक जो टाइम है उसे अंधकार युग माना गया, क्योंकि ये टाइम ऐसा था जब रोमन एम्पायर जो तीन महाद्वीपों में फैला था, जब उसका पतन हुआ तब यूरोप एक तरह से सुन्न हो गया। जो सांस्कृतिक आर्थिक विकास था वो पूरी तरह से खत्म हो गया। इसीलिए इतिहासकारों ने इसे अंधकार काल का टाइम बताया। स्कॉलर्स के जरिए इस पूरी हिस्ट्री को जो अलग-अलग टाइम पीरियड्स में बांटा गया है वो कुछ इस तरह से है। नाइन टू इलेवेंथ सेंचुरी का जो टाइम था वो था पूर्व मध्यकाल यानी प्राचीन काल, जिसे इंग्लिश में एंशिएंट टाइम कहा जाता है। और इलेवेंथ से फोर्टीन सेंचुरी का जो टाइम था उसे उत्तर मध्यकाल यानी मिडेवल टाइम कहते हैं। और फिफ्टीन सेंचुरी के बाद का जो टाइम है उसे आधुनिक काल यानी मॉडर्न टाइम कहते हैं। यूरोप में तेरहवीं सदी से सत्रहवीं शताब्दी के बीच जो सांस्कृतिक उन्नति हुई और जीवन में जो बदलाव आए उसके नतीजे में एक नए युग का जन्म हुआ। एक्चुअली क्या है ना कि युग परिवर्तन इतने धीरे-धीरे स्वाभाविक गति से होता है कि जो भी लोग इस समय में, इस टाइम में मौजूद होते हैं, उनको इस बदलाव का जरा भी एहसास नहीं होता। और इसी वजह से हिस्ट्री में युगों के बीच हमेशा एक संक्रमण काल यानी ट्रांजिशन पीरियड होता है, जिसमें पुराने विचार मर रहे होते हैं और नए विचार जन्म ले रहे होते हैं। ये जो विचार होते हैं ये ही नए युग का आने का संदेश देते हैं। आधुनिक युग का प्रारंभ यानी मॉडर्न पीरियड का जो स्टार्टिंग है वो पुनर्जागरण यानी Renaissance पीरियड से ही शुरू होता है। भौगोलिक खोजों, वैज्ञानिक प्रगति, व्यापारिक एवं औद्योगिक क्रांति, धर्म सुधार की स्थापना, राजनीतिक क्रांतियों जैसी घटनाओं ने आधुनिक युग के जन्म और विकास में महत्वपूर्ण योगदान दिया। लेकिन व्यवहारिक दृष्टि से अगर देखा जाए तो इसे मानव समाज की बौद्धिक चेतना और तर्क शक्ति का पुनर्जन्म कहना ज़्यादा सही होगा, क्योंकि प्राचीन यूनान और रोमन युग में यूरोप में सांस्कृतिक मूल्यों की उत्पत्ति हुई थी। Renaissance सिर्फ इंग्लैंड में नहीं आया था बल्कि यूरोप के बहुत सारे देशों में आया था।
ये जो Renaissance वर्ड है, ये फ्रेंच भाषा से आया है। अब ये जो पुनर्जागरण या Renaissance वर्ड है, इसे ये नाम किसने दिया? तो स्विट्जरलैंड में ब्रेस्ले यूनिवर्सिटी में हिस्ट्री के एक प्रोफेसर थे जैकब वर्कहार्ट। इन्होंने इटली में 1300 ईस्वी से 1600 ईस्वी के बीच जितने भी नए बदलाव हुए थे, उन्हें Renaissance कहा। इन्होंने एक बुक लिखी जिसका नाम था the civilization of Renaissance in Italy, जिसमें उन्होंने Renaissance के बारे में बताया। और इस काल में जो लोग थे उन्हें इन्होंने Renaissance ह्यूमन यानी Renaissance व्यक्ति कहा। मतलब ऐसा व्यक्ति जो अलग अलग तरह के कामों में परफेक्ट हो, उसे Renaissance ह्यूमन कहते हैं। ये जो डार्क एज थी यानी अंधकार का जो युग था, वो फिफ्थ टू फोर्टीन सेंचुरी तक था। इसे डार्क एज यानी अंधकार युग इसलिए कहा जाता है क्योंकि लोगों का ये मानना था कि इस युग में सबसे ज़्यादा हिंसा और मौतें हुई थी, जैसे विनाशकारी ब्लैक प्लेग जिसने लाखों लोगों की जान ली, और धर्म युद्ध जिसमें ईसाइयों ने इस्लाम के विरुद्ध पवित्र भूमि पर युद्ध शुरू कर दिया था। और यही वजह थी कि यूरोप एक तरह से सो गया था, क्योंकि इस युग में कैथोलिक चर्च का बहुत ज़्यादा प्रभाव था, क्योंकि चर्च के पास बहुत सारी शक्तियाँ थी। मतलब ये कि राज्य के जितने भी अधिकार थे वो ज़्यादातर चर्च को दिए गए थे। यहाँ तक कि वहाँ के राजा रानियों को भी चर्च के अकॉर्डिंग काम करने के लिए मजबूर किया जाता था, क्योंकि कैथोलिक चर्च में भ्रष्टाचार एक आम बात थी। चर्च के पास कर लगाने की शक्ति थी और कर न देने पर नरक की पीड़ा और धमकी दी जाती थी। इसीलिए चर्च ने एक्सप्लोइटेशंस और टैक्स के द्वारा बहुत सारा धन इकट्ठा कर लिया था। लेकिन फिर भी यूरोपियंस पर चर्च और पॉप्स का इतना ज़्यादा प्रभाव बढ़ गया था कि लोगों की सोचने की शक्ति और बौद्धिक चेतना खत्म सी हो गई थी। लेटिन और यूनानी भाषाओं को तो करीब करीब भुला ही दिया गया था। यहाँ तक कि शिक्षा का प्रचार भी रुक गया था, जिसकी वजह से क्या हुआ, पूरा यूरोप सदियों तक एक गहरे अंधकार में डूबा रहा। भगवान, चर्च और धर्म के प्रति यूरोपवासियों की आस्था इस हद तक हो गई थी कि धर्म शास्त्रों में जो कुछ भी सच्चा झूठा लिखा हुआ था और पॉप्स जो कुछ भी बताते थे उसे पूरी तरह सच मानते थे, और अगर किसी ने विरोध कर दिया तो फिर उसे मौत की सजा दी जाती थी। इसीलिए लोगों के जीवन में चर्च का बहुत ज़्यादा प्रभाव हो गया था। चर्च धर्म ग्रंथों की स्वतंत्र सोच का विरोधी था। यहाँ तक कि सामाजिक और आर्थिक क्षेत्र में भी चर्च और सामंत व्यवस्था ने लोगों को जकड़ रखा था। किसान लोग सामंत की परमिशन के बिना मैनर यानी जागीर को छोड़कर नहीं जा सकते थे। लेकिन मध्य युग के लास्ट तक आते आते इंसान की सोच में एक बड़ा बदलाव आया, क्योंकि जब जमीन के जरिए पेट भरने का कोई साधन नहीं रहा तो लोग मैनर छोड़कर कृषि फार्मों पर स्वतंत्र रूप से मजदूरी करने लगे, दूसरे गांवों में जाकर काम करने लगे या फिर कस्बों या गांवों में अपनी खुद की दुकानें खोलने लगे। इन्हीं लोगों से मध्यम वर्ग का उदय होने लगा, जिसने पुनर्जागरण की उत्पत्ति में मेन रोल निभाया। पीढ़ियों से चली आ रही सोच को अब शक की नजर से देखा जाने लगा। अब लोग चर्च और धर्म शास्त्रों की बातों पर विरोध करने लगे, जिसकी वजह से जीवन के हर क्षेत्र में एक बड़ा बदलाव आ गया और इसी बदलाव को इतिहास में पुनर्जागरण का नाम दिया गया। तो अब सबसे पहले तो ये जान लेते हैं कि पुनर्जागरण यानी Renaissance के कारण क्या थे, किस वजह से Renaissance आया। Renaissance किसी एक व्यक्ति, एक जगह, एक घटना, एक विचारधारा या आंदोलन का कारण नहीं था। इसके जन्म और बढ़ावे में अनगिनत व्यक्तियों के सामूहिक ज्ञान।
और अलग अलग देशों की अलग अलग परिस्थितियों का महत्वपूर्ण योगदान रहा है। लेकिन इसके साथ साथ और भी बहुत सारे कारण माने जाते हैं। जैसे Renaissance का सबसे पहला और मेन कारण था सामंतवाद का पतन, जो मध्ययुगीन काल में जीवन का आधार था। सामंतवाद ने पुनर्जागरण के उदय में बहुत योगदान दिया। फ्रांस और इटली में तेरहवीं सदी के लास्ट तक जो सामंतवाद कम होना शुरू हुआ और 1500 ईस्वी तक पश्चिमी यूरोपीय देशों से लगभग गायब सा हो गया था। मध्यम वर्ग का उदय, जिसने सामंतवाद के पतन में एक प्रमुख भूमिका निभाई। मध्यम वर्ग जिसमें पूंजीवादी लोग और व्यापारी मौजूद थे। ये जो मध्यम वर्ग था, इन्होंने राजाओं को सेनाओं के रख रखाव के लिए आवश्यक धन उपलब्ध कराया और इस तरह उन्हें सामंती प्रभुत्व पर अपनी निर्भरता कम करने में सक्षम बनाया। दूसरा और मेन कारण था धर्म युद्ध यानी क्रूसेड। ईसाई धर्म के पवित्र तीर्थ स्थान जेरूसलम के अधिकार को लेकर ईसाइयों और मुसलमानों के बीच लड़े गए युद्ध इतिहास में धर्म युद्धों के नाम से फ़ेमस है। ये जो युद्ध था, ये लगभग दो सदियों तक चलता रहा और इन युद्धों की वजह से यूरोपवासी पूर्वी रोमन साम्राज्य, जो इन दिनों बाइजेंटाइन के नाम से फ़ेमस है, और पूर्वी देशों के संपर्क में आए, क्योंकि इस टाइम जहाँ यूरोप पूरी तरह अज्ञान और अंधकार में डूबा हुआ था, वहीं पूर्वी देश ज्ञान के प्रकाश से चमक रहा था। क्योंकि पूर्वी देशों में अरब लोगों ने यूनान और भारतीय सभ्यताओं के संपर्क से अपनी एक नई सभ्यता बना ली थी और फिर इस नए सिविलाइजेशन के कांटेक्ट में आने पर यूरोपियंस ने बहुत सारी नई नई तरह की चीज़ें देखी और उन्हें बनाने का तरीका भी सीखा। इससे पहले भी ये लोग अरबों से कुतुबनुमा, कपड़े बनाने का तरीका, पेपर और प्रिंटिंग प्रेस की जानकारी ले चुके थे। धर्म युद्धों की वजह से यूरोपियंस को नए तरीकों, नए रास्तों की जानकारी मिली और यूरोप के कई साहसी लोग पूर्वी देशों के लिए निकल गए, जिनमें से कुछ लोगों ने पूर्वी देशों की यात्राओं के बारे में लिखा, जिन्हें पढ़कर यूरोपियंस की अज्ञानता दूर हो गई, क्योंकि मध्य युग में लोग अपने सर्वोच्च धर्माधिकारी पॉप को ईश्वर का दूसरा रूप मानते थे। लेकिन जब धर्म युद्धों में पॉप की पूरी शुभकामनाओं और आशीर्वाद के बाद भी ईसाइयों की हार हुई, तब लाखों लोगों की धार्मिक आस्था डगमगा गई और तब कहीं जाकर ये लोग सोचने लगे कि पॉप भी हमारी तरह एक साधारण मनुष्य ही है। तीसरा कारण है धनी मध्यम वर्ग का उदय या व्यापार वाणिज्य का विकास। धर्म युद्ध के टाइम पर अपनी भौगोलिक स्थिति के कारण इतावली नगरों ने व्यवसायिक समृद्धि का लाभ उठाया, जिससे व्यापार वाणिज्य का विकास हुआ और इस व्यापार वाणिज्य के विकास ने नगरों में धनी मध्यम वर्ग को जन्म दिया। समाज में अपनी शान, शौकत और प्रेस्टीज बनाए रखने के लिए इस वर्ग ने खुले हाथों से धन खर्च किया और फ्यूचर में भी अपनी इस प्रेस्टीज को बनाए रखने के लिए विद्वानों और कलाकारों को आश्रय दिया। और इसमें फ्लोरेंस मेडिसी फैमिली का नाम सबसे ऊपर आता है। शहरों के विकास ने भी व्यापार को सहयोग किया, क्योंकि ये जो शहर थे ये व्यापार वाणिज्य के केंद्र बन गए थे। इसीलिए विदेशों से व्यापारी लोग इन शहरों में आते जाते रहते थे और इन विदेशी व्यापारियों से शहरवासी विचारों का लेन देन करते थे। मतलब विदेशी व्यापारियों से सलाह लेते थे तो उन्हें सलाह देते भी थे, जिसकी वजह से क्या हुआ कि शहरवासियों का जो नजरिया था वो और ज़्यादा बदलता गया। यूरोप के बढ़ते हुए व्यापार वाणिज्य से उसकी व्यापारिक समृद्धि भी बढ़ती गई। नेक्स्ट है प्रिंटिंग प्रेस और पेपर का आविष्कार।
चीन ने प्राचीन युग में ही पेपर और प्रिंटिंग प्रेस का आविष्कार कर लिया था। मध्य युग में अरबों की वजह से यूरोपियंस को भी इन दोनों के बारे में जानने को मिला। पेपर और प्रिंटिंग प्रेस ने Renaissance को आगे बढ़ाने में एक खास योगदान दिया, क्योंकि पहले क्या था, हस्तलिखित यानी हाथ से लिखी हुई किताबों का चलन था, जो बहुत ज़्यादा महंगी हुआ करती थी और इस वजह से उनकी क्वांटिटी भी कम होती थी। इसलिए ज्ञान विज्ञान की इन चीज़ों पर कुछ धनी लोगों का ही अधिकार हुआ करता था। लेकिन अब पेपर और प्रिंटिंग प्रेस की वजह से किताबों की कमी नहीं रही और बहुत ही सस्ते दामों में भी मिलने लगी। और जब सस्ते दामों में किताबें मिलने लगी तो क्या हुआ, जो सामान्य लोग थे वो भी किताबें पढ़ने लगे, जिसकी वजह से शिक्षा और ज्ञान को बढ़ावा मिला। विज्ञान और तकनीकी प्रगति का रास्ता खुल गया। यही वजह थी कि पेपर और प्रिंटिंग प्रेस को इतना ज़्यादा खास माना गया। नेक्स्ट है विज्ञान एवं दार्शनिक तर्कों का प्रभाव या पांडित्यवाद। मध्य युग में यूरोपियंस में एक नई विचारधारा की शुरुआत हुई, जिसे विद्युतावाद, स्कॉलिस्टिक या पांडित्यवाद कहा जाता है। इस पर अरस्तु के तर्कशास्त्र का गहरा प्रभाव था। बाद में इसमें सेंट ऑगस्टाइन के फिलोसॉफी को भी ऐड कर लिया गया। पेरिस, ऑक्सफोर्ड, बोलोन जैसे यूनिवर्सिटीज ने भी इस विचारधारा को तेजी से आगे बढ़ाया और उसी बात को सही मानने को कहा गया जो तर्क वितर्क की सहायता से सही पाई जा सके। आगे चल के इस विचारधारा का प्रभाव थोड़ा कम होता गया, लेकिन फिर भी इस विचारधारा ने यूरोपियंस की सोचने की शक्ति को बढ़ाया। नेक्स्ट कारण है भौगोलिक यात्राएं, जिसे हम व्यापारिक मार्ग या मार्को पोलो की यात्रा भी कह सकते हैं। बाइबल में लिखी बातें साहसी यूरोपियंस और शासकों को प्रेरित करती हैं। इस बात का सच जानने के लिए कई बड़े व्यापारी शासकों ने खतरनाक समुद्री यात्राओं पर निवेश किया और कई कंपनियां बनाई और फिर इन यात्राओं ने विश्व का नजरिया ही बदल दिया, जिसकी वजह से कई विचारों को आपस में मिलने का मौका मिला। कपास की खोज ने भी बड़ी संख्या में लोगों को लंबी यात्रा करने के लिए प्रेरित किया, क्योंकि अब उनके लिए ये जानना पॉसिबल हो गया था कि वो किस दिशा में नाव से यात्रा कर रहे हैं। यहाँ तक कि लोग दूर के समुद्रों का पता लगाने में भी कैपेबल हो गए थे। अब नए समुद्री रास्तों को ढूंढ लेने की वजह से यूरोप में हलचल मच गई थी और व्यापार प्रसार में बढ़ावा। पुर्तगाल और स्पेन ने प्रमुख भौगोलिक खोज में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई और नए रास्तों की खोज की। और फिर जब मंगोल के दरबार में मार्को पोलो ने अपनी यात्रा से लौटकर सारी बात सुनाई तो उसकी बातें सुनकर सारे लोग सोच में पड़ गए। बाद में इसका पब्लिकेशन हुआ और पूरे यूरोप के ब्रेन पर गहरा प्रभाव पड़ा। Renaissance की वास्तविक शुरुआत जो थी वो इटली में हुई और फिर वहाँ से फ्रांस, इंग्लैंड जैसे देशों में भी फैल गई। अब सवाल ये आता है कि Renaissance की शुरुआत इटली में ही क्यों हुई? इसकी कुछ खास वजह थी। हुआ ये कि जब कुस्तुनतुनिया पर तुर्कों का अधिकार हुआ चौदह सौ तिरपन में, कुस्तुनतुनिया तुर्कों का एक फेमस नगर था। ये बास्फोरस जलसंधि और मारमरा के संगम पर बसा हुआ था। ये नगर भी रोम की तरह सात पहाड़ियों के बीच एक त्रिभुजाकार पहाड़ी प्रायद्वीप पर स्थित था, जिसे आजकल इस्तांबुल के नाम से जाना जाता है।
तुर्की लोगों ने पूर्वी रोमन साम्राज्य यानी बाइजेंटाइन साम्राज्य की राजधानी कुस्तुनतुनिया पर अधिकार कर लिया था और बाल्कन देशों में भी प्रवेश करने लगे थे। कुस्तुनतुनिया जो था वो पिछले दो सदियों से यूनानी ज्ञान, कला और कारीगरी का केंद्र बना हुआ था, लेकिन तुर्कियों को सांस्कृतिक मूल्यों से कोई भी खास लगाव नहीं था। इसीलिए उन्होंने इस जगह के सभी लोगों को समान रूप से लूटना शुरू कर दिया। इन तुर्कों से बचने के लिए बहुत से यूनानी स्कॉलर्स अपने प्राचीन मैन्युस्क्रिप्ट अपने साथ लेकर वहाँ से भाग निकले और यूरोप पहुँच गए। कुछ लोग इटली, फ्रांस, जर्मनी आदि देशों में जाकर बस गए, लेकिन वहीं यूरोप में कार्डिनल नाम का एक व्यक्ति था जो अपने 800 मैन्युस्क्रिप्ट लेकर इटली चला गया। इस वक्त इटली की जो सामंतशाही थी वो थोड़ी कमज़ोर थी, लेकिन यूरोप के बाकी हिस्सों के कंपेयर में इटली में थोड़ी आज़ादी थी, क्योंकि इटली में नई नई चीज़ों को जैसे कला और संस्कृति को महत्व दिया जाता था। लेकिन यूरोपीय देशों से आए लोगों का यूनानी ग्रंथों की तरफ़ इंटरेस्ट बढ़ने लगा। यूनानी मैन्युस्क्रिप्ट को पढ़ने से यूरोप वासियों का जो नज़रिया था वो बड़े रूप में बदलने लगा। लेकिन कुस्तुनतुनिया को ब्लॉक करने से एक नुकसान भी हुआ कि यूरोपियंस जो थे वो अब इंडिया, चाइना जैसे देशों में नहीं जा सकते थे, क्योंकि भारत और चीन जाने का जो ज़मीनी रास्ता था वो अब बंद हो चुका था। और इसी वजह से यूरोपियंस ने जल मार्ग की खोज की और फिर जहाज़ और नावों का आविष्कार हुआ। क्योंकि जब यूरोप को इंडिया के बारे में पता चला तो उसका इंडिया जाना ज़रूरी हो गया, फिर चाहे वो पानी के रास्ते ही क्यों ना हो। और इस काम को सबसे पहले पुर्तगाली व्यक्ति फर्डिनेंड मैकेलेन ने किया और इसके बाद कोलंबस और वास्को डी गामा, जिन्होंने इंडिया और अमेरिका को ढूंढा, क्योंकि इटली एक समृद्ध देश था और इस समृद्धि का कारण था विदेशी व्यापार। भूमध्य सागरीय जो देश थे उनमें सबसे अच्छी स्थिति इटली की थी और इसी वजह से अरब व्यापारी दूसरे देशों से लाए गए सामान को ज़्यादातर इटली में ही बेचते थे। यहीं से एशियाई वस्तु यूरोप में जाती थी। इटली की समृद्धि की वजह से व्यापारिक मध्यम उदय हुआ। वहाँ का व्यापारिक वर्ग इतना शक्तिशाली हो गया कि उसने सामंतों और पॉप की परवाह करना छोड़ दिया। यहाँ के लोगों ने मध्यकालीन मान्यताओं का बहुत ज़्यादा विरोध किया। इससे इटली में पुनर्ज की भावना को बल मिला। हुआ क्या था, चौदह में जब कुस्तुनतुनिया पर तुर्कों ने अधिकार कर लिया था, तब वहाँ से भागकर आने वाले यूनानी विद्वानों ने, कलाकारों ने, व्यापारियों ने सबसे पहले इटली में ही आश्रय लिया और उनमें से बहुत से लोग तो इटली के अलग अलग नगरों में परमानेंट ही बस गए थे। और फिर इन यूनानियों ने अपने ज्ञान विज्ञान का प्रसार शुरू किया इन शहरों में, जिससे लोगों में एक नई चेतना की शुरुआत हुई। भूमध्य सागरीय व्यापार के द्वारा इटली के शहर बहुत ज़्यादा समृद्ध हो गए थे और जैसा कि हम सब जानते हैं कि सांस्कृतिक उन्नति के लिए आर्थिक समृद्धि होना बहुत ज़रूरी है, इसीलिए इटली के जो समृद्ध लोग थे उन्होंने विद्वानों और कलाकारों को आश्रय के साथ साथ प्रोत्साहन भी दिया, क्योंकि अब इटली के शहर पवित्र रोमन साम्राज्य के नियंत्रण से आज़ाद हो चुके थे।
इसलिए अब राजनीतिक दृष्टि से भी इटली बहुत ज़्यादा सही हो गया था। यूरोप के दूसरे शहरों की तरह इटली के शहरों में सामंत प्रथा पनप नहीं पाई थी, इसलिए इन शहरों का स्वतंत्र वातावरण पुनर्जागरण के लिए सही साबित हुआ। अब हम बात करेंगे पुनर्जागरण की विशेषताओं के बारे में। पुनर्जागरण की पहली और सबसे खास विशेषता ये थी कि इसमें धार्मिक आस्था की जगह पर स्वतंत्र सोच को सही मानते हुए तर्क शक्ति का विकास हुआ। क्योंकि आपको भी पता है कि मध्य युग में व्यक्ति की सोच और मनन यानी ध्यान लगाने पर धर्म का रोक लगा हुआ था, लेकिन पुनर्जागरण ने इस आलोचना को एक नई गति और विचारधारा को नई निडरता प्रदान की। दूसरी विशेषता ये थी कि लोगों को अंधविश्वासों, रूढ़ी विचारधाराओं और चर्च के बंधनों से छुटकारा मिल गया था, जिसकी वजह से लोगों का स्वतंत्र रूप से विकास होने लगा। तीसरी विशेषता ये थी कि देश में अब भाषाओं का विकास होने लगा था, क्योंकि अब तक यूनानी और लेटिन भाषाओं में लिखे गए ग्रंथों को मेन समझा जाता था, लेकिन पुनर्जागरण ने लोगों की बोलचाल की भाषा को गरिमा और सम्मान दिया, क्योंकि इन भाषाओं की वजह से ही जो सामान्य लोग थे वो जल्दी ज्ञानार्जन कर सकते थे और अपने विचारों को आसानी से समझा सकते थे। चौथी विशेषता ये थी कि पुनर्जागरण काल में चित्रकला के क्षेत्र में वृद्धि हुई और इसके साथ साथ ही निरीक्षण, जांच और परीक्षण में भी वृद्धि हुई। अब पांचवी और खास विशेषता ये थी कि पुनर्जागरण ने मानववादी विचारधारा को जन्म दिया, क्योंकि मध्य युग में चर्च ने लोगों को ये उपदेश दिया था कि इस संसार में जन्म लेना ही घोर पाप है और इस पाप को धोने के लिए, इससे छुटकारा पाने के लिए तपस्या का रास्ता अपनाना चाहिए। लेकिन इस विचार का विरोध करते हुए पुनर्जागरण ने मानव जीवन को सफल बनाने की शिक्षा दी। शिक्षा के प्रसार के कारण इस विचारधारा के दर्शन सबसे पहले इटली में हुए। इस विचारधारा का सीधा सा अर्थ ये है कि मानव जीवन में रुचि लेना, मानव जीवन को सुखी, समृद्ध और उन्नत बनाकर उस व्यक्ति को सम्मान करना। मानववादी आंदोलन के स्टार्टिंग के सपोर्टर्स में पेट्रार्क की जगह सबसे पहले है, इसीलिए कुछ स्कॉलर्स ने इन्हें मानववाद का पिता कहा है। पेट्रार्क फ्लोरेंस शहर के थे। लोगों में यूनानी और लेटिन साहित्य के प्रति रुचि पैदा करना उनकी सबसे बड़ी then है। उन्होंने ईसाई मठों के बंद कमरों में रखी पुरानी मैन्यूस्क्रिप्ट को खोजने का काम अपने हाथों में लिया, क्योंकि मौजूद मैन्यूस्क्रिप्ट्स में बहुत सारी गलतियां हो गई थी। पेट्रार्क ने पुरानी मैन्यूस्क्रिप्ट्स की हेल्प से इन गलतियों को सुधारने का काम किया और उनका दूसरा मेन काम था लाइब्रेरीज की स्थापना करना। इटली के दूसरे मानववादियों ने पेट्रार्क के आधे काम को पूरा करने की पूरी कोशिश की और इसी वजह से मानववादी विचारधारा का यूरोप के दूसरे देशों में भी प्रचार हुआ। इंग्लैंड में इसका नेतृत्व वहां की यूनिवर्सिटीज ने किया। प्राचीन यूनानियों के जीवन में साहित्य के प्रति एक खास रुचि झलकती थी, क्योंकि यूनानी लोग उस संसार में गहरी रुचि रखते थे जिसमें वो जी रहे थे। पुनर्जागरण काल में जो स्कॉलर्स थे वो मानव और प्रकृति दोनों में रुचि रखते थे और फिर उसका वर्णन करते थे, इसीलिए उन्हें मानववादी के नाम से पुकारा जाता था। स्कॉलर्स ने संसार में रहने वाले लोगों की परेशानियों पर लेख लिखा, जबकि मध्य युग के स्कॉलर्स का नजरिया बिल्कुल उल्टा था। मध्ययुगीन स्कॉलर्स के लिए इंसान और उसके संसार का कोई खास महत्व नहीं था।
क्योंकि उनके विचारों पर चर्च और धर्म का ज़बरदस्त प्रभाव छाया हुआ था और धर्म के आड़ में अंधविश्वासों और रूढ़ी विचारधाराओं को बढ़ावा दिए जा रहे थे। लेकिन अब इटली के शहरों की आर्थिक समृद्धि और विदेशों के साथ बढ़ते हुए संपर्क ने मानववादी विचारधारा को जन्म दिया, क्योंकि इस विचारधारा की वजह से मध्ययुगीन वातावरण में महत्वपूर्ण बदलाव आ गए। जैसे धार्मिक विषयों की जगह इतिहास, भूगोल, विज्ञान, सौंदर्य शास्त्र जैसे विषयों के अध्ययन पर ज़ोर दिया जाने लगा। और राइटर्स ने भी मानव जीवन की अलग अलग समस्याओं जैसे प्रेम, घृणा, विरह, मिलन, दाम्पत्य जीवन, नारी सौंदर्य पर ध्यान देना शुरू किया। मानववादियों का कहना था कि परलोक की चिंता छोड़कर इस लोक को ही स्वर्ग बनाने की कोशिश करनी चाहिए। हर व्यक्ति को अपनी इच्छा अनुसार किसी भी धर्म को मानने की आज़ादी मिलनी।